दोस्तो जैसा कि थमनेल देखके आप लोग समझी गया होंगे कि हम लोग यहाँ पर किसके बारे में बात करने वाले हैं जी हाँ दोस्तो हम लोग बात करने वाले हैं एक थी कभूतर इस हवस के पुजारम के बारे में दोस्तों मैं इनका असली नाम इसलिए नहीं ले रहा हूँ क्योंकि कल मैंने एक वीडियो बनाया था इनके बारे में जहां पर मैंने इनकी फिल्मों के बारे में इनकी टीवी सोस के बारे में बात की थी और थोड़ा सा इनको क्रिडिसाइज किया था कि आप इतनी बड़ी प्रोडूसर हैं, आपको पैसे की कोई कमी नहीं है, बीस साल से आपका सिक्का इंड़स्टी में चल रहा है, तो अब ऐसी क्या जरूवत आन पड़ी है कि आपको इस तरीके का सौफ्ट पॉन परोसना पड देखे होंगे इन एक थी कबूतर के बारे में इस हवस के पुजारन को बहुत ही ज्यादा भिन भिन प्रकार के गालियों से संबोधित किया जा रहा है, अनेको वीडियो में जो कि यूटूब पर उपलब्ध हैं, उन पे किसी भी प्रकार का कॉपीराइट स्ट्राइक अभ पीछे की वज़ा के बारे में, तो दोस्तों मैंने उस वीडियो में चार-पांच इनके मूवीज और टेवी सोज के पोश्टर यूज किये थे, तो मुझको तो पहले यही लगा कि साइध इन ही सारी चीजों के चलते ही कॉपीराइट स्ट्राइक आया होगा, कि भईया नाम में नहीं लेना चाहता, क्योंकि भईया श्ट्राइक आ चुका है और मुझको और भी जाला डर लग रहा है क्या पता इस वीडियो पर भी श्ट्राइक आ जाये, तो दोस्तों अब आखरी बात मैं इस हवस की पुजारन एक थी कबूतर को यही कहना चाहता हूँ, कि अ और सिर्फ घटियापन, फुहरता, सेक्स को ही परोसा है, आपको पदम स्री से सम्मानित किया गया है, लेकिन आप डिजर्ब नहीं करती, क्योंकि पदम स्री से सम्मानित होने के बाद 20 साल से इंड़स्ट्री में आपका सिक्का चल रहा है, उसके बाद भी आप अपनी इसने डुए में बहुत ही अच्छे भासा का प्रयोक किया था आपके लिए, लेकिन आप थोड़ा सा भी अच्छाई डिजर्ब नहीं करती, आप रेस्पेक्ट डिजर्ब नहीं करती हैं